हेलो, मैं आशीष तिवारी स्वागत करते हैं फिर से आपके यूट्यूब चैनल ssc mint पे। इस चैनल पे गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड हर एक अपडेट आपको विद इन मिनट दी जाती है और आगे भी दी जाती रहेंगी। आज हम बात करेंगे C P O S I 2022 की कट ऑफ के बारे में और कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जानेंगे पहले, उसके बाद आपके डेटा के आधार पे हम कट, कट ऑफ के बारे में जानेंगे। सबसे पहले बता दें कि इस बार जो है आपकी, मैं आपको बता दूं कि इस बार ये वैकेंसी है जो आपके सामने है, इस तरह से कैटेगरी वाइज वैकेंसी आप देख सकते हैं। मैंने कल वीडियो में आपको बताया था कि, कि हर साल कितने गुना किस कैटेगरी से लड़कों को क्वालिफाई किया जाता है, उसी के आधार पर हमने बताया कि ई डब्ल्यू एस में नौ हज़ार दो सौ चौंसठ, जनरल में नौ हज़ार सात सौ करीब में, और ओ बी सी में तेईस हज़ार अंठावन, और एस सी में बारह हज़ार एक सौ नौ सौ पंद्रह और एस टी में छः हज़ार सात सौ दस, इतने कैंडिडेट लगभग में क्वालिफाई करेंगे। इकसठ हज़ार छः सौ करीब में कैंडिडेट क्वालिफाई करेंगे। ये डेटा मिला है। तो ये जो है, ये जो आपका सेक्शन है, मैं आपको इसका कलर चेंज कर देता हूँ। ये जो सेक्शन है आपका, ये है ई डब्ल्यू एस का। ये जो सेक्शन है आपका, मैं कर दूँ ओ बी सी का, ठीक है। ये ग्रीन वाला जो सेक्शन है वो एस सी का है, और ये जो है वो you are का है, ठीक। और ये जो है आपका एस टी का है, और यहाँ पे जो है एस टी हो गया, और ये जो है हमारा फीमेल का है, फीमेल का, ठीक है। सबसे मेजर एंट्री इसमें आई है आपके ओ बी सी में इकतीस परसेंट, ई डब्ल्यू एस में छब्बीस दशमलव आठ परसेंट, और बाकी अटेंडेंस वटेंडेंस आप तो जानते ही हैं। इसके हिसाब से मैंने ये जो आपका डेटा है, मैंने यहाँ पे नाम आपका हाइड कर दिया है। अगर आप चाहेंगे कि इसको डिस्क्लोज करके और कमेंट आपके पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पे डाल दी जाए ताकि आप खुद एनालाइज कर सकें, तो वो भी मैं कर दूंगा। अगर आप चाहते हैं तो कमेंट करिएगा, ठीक है, कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिएगा। उसके बाद हम बात करेंगे, यहाँ पे डेटा आए हैं, आपके सारे डेटा को देखेंगे। तो सबसे पहले अगर मैं जनरल की बात करूँ तो क्या कुछ नंबर रहा है लड़कों का, आप खुद देख सकते हैं, ताकि थोड़ी वीडियो लंबी होगी, ध्यान से देखिएगा। यूआर का देखेंगे एक सौ बीस, यूआर संतानवे, यूआर एक सौ, यूआर इक्यासी, यहाँ देखेंगे फीमेल, फीमेल का भी है, ई डब्ल्यू एस देखेंगे इक्यानवे, यूआर का देखेंगे एक सौ दस, ठीक है, यूआर का एक सौ पच्चीस, ठीक है। और भी यूआर का देखेंगे, यूआर का एक सौ सात, एक सौ तेरह। यूआर का वैसे एंट्री कम आई है, आप परसेंटेज में भी देखे होंगे, आपको साफ साफ दिखाई दिया होगा। तो यूआर का एक सौ दस, यहाँ भी देखेंगे यूआर का सौ, आगे देखेंगे यूआर का तिरानवे, एक सौ सत्ताईस, एक सौ तीस, फिर आगे देखेंगे यूआर सौ, यूआर इक्यानवे, You are एक सौ तीन, you are एक सौ बाईस। बाकी ऐसे ही कैटेगरी की सारे कैटेगरी की आप ध्यान से देखेंगे, सारे डेटा आपके सामने रहेंगे, आप उनको एनालाइज कर लीजिएगा, आप चीज़ों को ध्यान से देखिएगा, ठीक है। उसके बाद अगर ये सारी पीडीएफ्स को आप ध्यान से देखेंगे, सारी चीज़ों को नंबर को एनालाइज करेंगे, सौ, अंठानबे, एक सौ सैंतीस, ये भी चीज़ें एक सौ चार, एक सौ तेईस, सौ, एक सौ सत्ताईस, एक सौ तीस, एक सौ दो, ठीक है, तिरासी, तिरानवे, इक्यानवे, बावन, इक्यानवे, चौरासी, इक्यासी, नब्बे, सौ, यही रेंज जो आपको देखने को सारे चीज़ चीज़ों में देखेंगे, सारे पीडीएफ में आपको ये देखेंगे। एक सौ छब्बीस यहाँ है, सौ के एबव में जो चीज़ें कुछ कुछ आपको दिखाई दे रही हैं, एक सौ पच्चीस, एक सौ अट्ठाईस, एक सौ छत्तीस है, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको ध्यान से अध्ययन करिएगा, पूरी चीज़ देखें। मैं मेन पॉइंट पे आपको आने की कोशिश करता हूँ और आपको आपको छोटी चीज़ें में सारी चीज़ें बताने की कोशिश करता हूँ। बहुत सारे लोग तरह तरह के ग्रुपों में तमाम चीज़ें बताई जा रही हैं कि कट ऑफ जो है बहुत ज़्यादा जाएगा क्योंकि पेपर का लेवल इजी था और बहुत सारे लड़कों ने अच्छे स्कोर किए हैं। तो ये कोई बड़ी बात नहीं है कि लड़कों ने स्कोर नहीं किया, लड़कों में अच्छा स्कोर किया है, ये बात सही है, लेकिन कितने लड़कों ने किया है, आपका जो डेटा के हिसाब से यहाँ पे देखेंगे जो आपके कैंडिडेट क्वालिफाई होंगे इकसठ हज़ार छः सौ उनचास लड़के क्वालिफाई होंगे, ठीक है, इकसठ हज़ार छः सौ उनचास लोग क्वालिफाई होंगे आपके फिजिकल के लिए। तो फिजिकल के लिए क्या इकसठ हज़ार में सारे लोग एक सौ बीस, एक सौ तीस के ऊपर ही हैं। जब सारे लोग इसके ऊपर हैं तब तो कट ऑफ ज़्यादा ऊपर जाएगी, लेकिन जो आप एवरेज लेकर आएंगे, जो एवरेज लेकर आएंगे और नंबर ऑफ सीट और नंबर ऑफ क्वालिफाई देखेंगे तो यूआर तो पहले तो कम गुना लिया जाता है, लेकिन यूआर का जो मेरे हिसाब से जो चीज़ें कट ऑफ मैं आपको प्रेडिक्ट कर रहा हूँ, ये देखेंगे सारी कैटेगरी का मैं कैटेगरी वाइज दिखा रहा हूँ, UR, EWS, OBC, SC, ST, ठीक है, बाकी एक्स सर्विसमैन हो गया, फीमेल हो गया, ठीक है। इन सारी चीज़ों को ध्यान देंगे। अगर मैं पिछले बार की तुलना करूं, यहाँ पे चीज़ें मैं आपको दिखा रहा हूँ, पिछले बार की जो तुलना करूं उसमें जनरल से हल्का सा कम रहा था ओबीसी का, और ओबीसी और ईडब्ल्यूएस में खासा फ़र्क देखने को मिला था पिछले बार, और एससी एसटी का लगभग में लगभग में सेम गया था, लेकिन ईडब्ल्यूएस का और एससी एसटी से भी नीचे चला गया था, ठीक है। रीज़न भी था कि ज़्यादा लोग क्वालिफाई भी किए, चौंतीस सौ लोग क्वालिफाई भी किए, ठीक है, और कम लोगों ने फॉर्म अप्लाई भी किया था। लेकिन इस बार के जो मैं कट ऑफ मैं आपको बता रहा हूँ, मैं यहीं साइड में ही बता दे रहा हूँ, जो इस बार का मैं कट ऑफ जो चीज़ें हैं मैं आपको ले चलता हूँ, कहाँ गया ये जो चीज़ें हैं, मैं इसको उससे बढ़िया यही लिख देता हूँ। यूआर का यूआर का क्या रहने वाला है, तो यूआर का जो पिछले बार का कट ऑफ था आप देख सकते हैं यहाँ पे, यूआर का जो पिछले बार का कट ऑफ था, यूआर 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 का जो पिछले बार का कट ऑफ था 114 था, लेकिन उस समय जो क्वालिफाई कर रहे थे लड़के वो कितने थे, चौवालीस सौ बयासी। लेकिन इस बार जो आपके लड़के क्वालिफाई करेंगे वो करेंगे 9702, यानी 9000 से प्लस लड़के क्वालिफाई किए करेंगे यूआर में। तो मेरे हिसाब से जो यूआर का कट ऑफ होने वाला है वो होने वाला है 108 से लेकर 112 के बीच में, यही रहने वाला है, प्लस माइनस 2-3 मान सकते हैं। इससे ठीक नीचे जो आपका रहेगा ओबीसी, रहने का रीज़न ये है कि ज़्यादा लोग अप्लाई किए हैं और ज़्यादा लोग अपीयर्ड हुए हैं, ठीक है, दोनों चीज़ में ध्यान दीजिएगा। तो इनमें जो कट ऑफ का जो रहेगा इनका 102 से लेकर 105 के बीच में आप इनको कंसीडर कर सकते हैं। बात करते हैं अगर ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट की कि ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट की कट ऑफ कितनी जाएगी, तो ईडब्ल्यूएस कट ऑफ का कैंडिडेट जिनका भी है उनका कट ऑफ मेरे हिसाब से 88 से लेकर 93 के अराउंड में रहने के चांसेज हैं, ठीक है, इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे। बाकी जो और कैटेगरी है मैं आपको दिखा रहा हूँ, और एस सी एस टी का, एस सी और एस टी का जो कट ऑफ है, जिस देखिए इस बार जो एस सी एस टी में मैं आपको एक चीज़ दिखा रहा हूँ, एस सी एस टी में भी मैं इस बार देखेंगे एस सी में बारह हज़ार लोग और एस टी में छः हज़ार लोग, छः हज़ार सात सौ लोग, यानी तेरह और सात लगभग में बीस हज़ार लोग, लगभग में बीस हज़ार लोग क्वालिफाई करेंगे इन्हीं दो कैटेगरी से। और पिछले बार कितने किए थे, पिछले बार मैं आपको दिखा रहा हूँ, पिछला जो रिजल्ट है आपका, पिछला रिजल्ट उसमें किए थे चार हज़ार और दो छः हज़ार, सीटें भी कम थी, कट ऑफ तिरासी चौरासी के रेंज में रेंज में गया था। तो लेकिन इस बार जो आपका एस सी एस टी का कट ऑफ रहेगा वो मेरे हिसाब से कट ऑफ जो रहेगा वो रहेगा eighty five, eighty five, eighty five के अराउंड में दोनों मान सकते हैं, eighty five plus minus three मान सकते हैं, ठीक है, 85 के अराउंड में, 80 से 85 के अराउंड में इनका कट ऑफ रहने वाला है। बात करते हैं कि अगर एक्स सर्विसमैन तो आप ये अनप्रेडिक्टेबल रहेगा, लेकिन एक्स सर्विसमैन की कट ऑफ पिछले बार 40 गई थी, तो इस बार भी कुछ खासा इसमें है नहीं, आप इसमें भी कट ऑफ अच्छी खासी कट ऑफ कम ही जाएंगी इस बार भी, चांसेज यही है कि इस बार भी कट ऑफ कम ही जाएगी, कुछ ज़्यादा कट ऑफ नहीं जाएगी। फीमेल की कट ऑफ की मैं बात करूं, मैं कंपैरिजन नहीं कर रहा हूं क्योंकि इस बार जो कैटेगरी वाइज थी उसमें सीटें कम थी, मैं इस सीट के हिसाब से आपको बता रहा हूं और कॉम्पिटिटिव लेवल के हिसाब से बता रहा हूं। तो इस बार जो यहाँ पे देखेंगे जनरल का 118 गया था, ईडब्ल्यूएस का सत्तासी, एक सौ तेरह, पचासी, नब्बे, तो लगभग में कोई ज़्यादा अंतर देखने को नहीं मिल सकता है। जो आपका ये रहेगा क्या बोलते हैं यूआर का कट ऑफ रहेगा वो 110 तक मान सकते हैं, 110 यूआर का कट ऑफ आप मान सकते हैं। उसी के हिसाब से एज रेफरेंस लेडीज़ का मान सकते हैं, क्योंकि इनका डेटा ज़्यादा आया नहीं था हमारे पास। तो एक बार मैं फिर से रिकॉल कर दूँ, आपका जो कट ऑफ है वो यूआर का 108 से 112 प्लस माइनस 3 कर लीजिएगा, एक ओबीसी का 102 से 105, ये चीज़ें 108 से प्लस माइनस 3 यानी 105 भी जा, जा सकता है और 108 भी जा सकता है, 111 भी जा सकता है। तो 108 से 112 के बीच में आप कट ऑफ यूआर का कर सकते हैं। ओबीसी का एक सौ एक दो से एक सौ पाँच, ई डब्ल्यू एस का अट्ठासी से तिरानवे, एस सी एस टी का पचासी और पचासी के अराउंड में मान सकते हैं। वीडियो थोड़ी लंबी हुई लेकिन चीज़ें आपको समझ में आई, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Bye bye, take care and best of luck.